नमस्कार विब दुनिया समाचार में आपका स्वागत है पेश हैं आज की प्रमुक्त खबरें धोनी ने निकाली योगराज से दुश्मनी योगराज सिंग ने कहा क्रिकेटर योगराज सिंग के पिता योगराज सिंग ने टीम इंडिया के कप्तान महेंदर सिंग धोनी पर गंभीर आरोप लगाते हुए कहा कि धोनी की वजए से योगराज का विशुकप टीम में चैयन नहीं हो पाया उन्होंने कहा कि यूगराज के साथ नाइंसाफी हुई है पता नहीं धोनी को यूगराज से क्या दिक्कत है यूगराज ने कहा कि निजी दुश्मनी के चलते ऐसा करना ठीक नहीं है दूसरी और योगराज सिंग IPL में सबसे महंगे बिकने वाले खिलाडी बन गए हैं जिन्हें दिल्ली डेर डेविल्स ने सौंबार को आठ में सतर के लिए खिलाडियों की नीलामी में 16 करोड रुपए में खरीदा है योगराज के लिए चार टीमों के बीच बोली की होड लगी थी पिछले साल रायोल चैलेंजर्स बैंगलूरु ने योगराज को 14 करोड रुपए में खरीदा था आइस आइफ ने 21 इसाईयों को गलारेद कर मार डाला आतंकबादी संग्ठन इफ्लामिक स्टेट का एक और खतरनाक वीडियो सामने आया है आइस के इस वीडियो में कॉप्टिक इसाई बंधकों के सिर कलम करते दिखाया गया है इन लोगों को लीविया के आतंकबादी ने बंधक बनाया हुआ था रभीबार देराज जारी हुए इस वीडियो में लोगों को नारंगी रंग के जंप सूट पहना कर एक बीच के किनारे ले जाते हुए दिखाया गया है सभी बंधकों को घुटने पर बैठाने के बाद एक आतंकबादी ने इस घड़ना करम को कैमरे में कैद करने का आदेश दिया आतंकबादी वीडियो में कह रहा है कि हम अल्लह की कसम खाते हैं जिस समुद्र में तुमने शेख ओसामा बिन लादेन का शरीर डाला उसे हम तुम्हारे खुन से भर देंगे इसके बाद सभी बंधकों का सिर्थ उनके धर से अलग कर दिया गया अबू सलेम प्रदीब जैन हत्या कांड में दोशी अंडर वर्ल डान अबू सलेम को टाडा कोट ने दोशी करार दिया है प्रदीब जैन की हत्या 1999 में हुई थी अबू सलेम के साथ ही मेंदी हसन को भी कोट ने दोशी माना है साथ मार्ट 1995 को जैन की जुहू इफ्तित उनके बंगले के बाहर हमलावरों ने तब गोली मार कर हत्या कर दी थी जब जैन ने कथित रूप से अपनी संपत्ती में हिस्सा देने से इंकार कर दिया था 107 जवानों की हत्या का आरोपी नकसली गिरफतार 36 गड़ में करीब 107 जवानों की हत्या में शामिल नकसली सुक्रम उर्फ ओयाती चैतू को पुलिफ ने गिरफतार कर लिया गिरफतार नकसली अपरेल 2010 में चिंता गुफा थाने के ताड मेटला में 76 सी आरोपी जवानों की हत्या के मामले में भी शामिल था इस पर पुलिफ ने 8 लाग रुपए का इनाम रखा है चैतू दक्षन रीजनल कमेटी में सक्री बटालियन की कमपणी दो की प्लाटून करमा 3 का सेक्शन कमांडर था संजे लिला भंसाली की फिल्म बाजी राव मफ्तानी के सैट पर आधित पंचोली ने जम कर हंगामा किया बताया जाता है कि उस समय पंचोली का मूड खराब था उन्होंने क्रू मेंबर्स से जगडा कर लिया इससे पहले कि मार्पीट की नौबत आती दोनों पक्षों को अलग कर दिया गया हलागि एक दिन बाद आदित्य ने माभी मांग कर मामले को ख़द्म कर दिया ये थे अब तक के मुख्य समाचार और ज्यादा जानकारी के लिए लॉग इन कीजिए हमारी वेब साइट www.webdunia.com नमस्कार